नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे AIIMS nursing के बारे में। AIIMS में बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल के कोर्सेज भी करवाए जाते हैं, तो काफ़ी सारे अभ्यर्थी अवेयर नहीं हो पाते हैं कि इनके फॉर्म कब आते हैं, रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं और एंट्रेंस एग्ज़ाम कब होता है। तो इसकी संपूर्ण डिटेल्स मैं आपको इस video में बताऊंगा। आप video को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों इस video के माध्यम से आपको एक टेंटेटिव डेट का पता चलेगा कि फॉर्म कब आते हैं और रजिस्ट्रेशन किस तरीके से करते हैं, कितनी स्टेप में करते हैं और एंट्रेंस एग्ज़ाम कब होता है। और जो लास्ट में है मैं आपको इनकी जो सीटें हैं वो कितनी है बीएससी नर्सिंग पैरामेडिकल के लिए, तो वो भी मैं आपको इसमें सीट मैट्रिक्स भी बताऊंगा। दोस्तों जो AIIMS nursing के अंतर्गत आने वाले सभी कॉलेजेज है, चाहे वो दिल्ली हो, भोपाल हो, भुवनेश्वर हो, जोधपुर, पटना, रायपुर या ऋषिकेश, तो सभी में बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल के कोर्सेज करवाए जाते हैं। तो आज की इस video में हम इन्हीं पे डिस्कस करेंगे कि दोस्तों ये फॉर्म कब आते हैं और रजिस्ट्रेशन आपको किस तरीके से करना होता है, एंट्रेंस एग्जाम कब होगा, इसकी संपूर्ण जानकारी आपको इस video में देखने को मिलेगी। तो आइए दोस्तों आपको इसकी टेंटेटिव एग्ज़ाम डेट बताता हूँ, इसकी जो रजिस्ट्रेशन किस तरीके से, फॉर्म आपको कैसे फिल करना है। तो दोस्तों नर्सिंग और पैरामेडिकल के लिए इनके जो रजिस्ट्रेशन है वो यूजुअली दिसंबर में स्टार्ट होते हैं, लेकिन दिसंबर 2020 में कोविड नाइन्टीन की वजह से सेशन स्टार्ट नहीं हो पाया। अभी 2019 का जो सेशन उसकी काउंसलिंग प्रोसेस ही चल रही है। तो जो बेसिक रजिस्ट्रेशन होता है दोस्तों, वो बेसिक रजिस्ट्रेशन दिसंबर महीने में स्टार्ट होता है। फिर उसमें अगर कुछ करेक्शन करवाना होता है तो वो थोड़ा बहुत करवा के जनवरी तक आप उसको करवा सकते हैं। एक महीने तक जो फर्स्ट रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस है वो चलती है। इसमें आपको BSc nursing, post basic, BSc paramedical courses के लिए ये रजिस्ट्रेशन होता है। इसके बाद में जो आपका स्टेटस है वो अपडेट किया जाता है कि आपका एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ है, जो बेसिक रजिस्ट्रेशन किया है वो। और उसके बाद में जो बेसिक रजिस्ट्रेशन में एक्सेप्टेड होते हैं उनको एक्सेप्ट करके उनके लिए जो एक कोड जनरेट होता है वो कोड जनरेशन के लिए डेट अनाउंस की जाती है। जो सेकंड रजिस्ट्रेशन होता है दोस्तों तो वो होता है मार्च में या फरवरी या मार्च में होता है। ये टेंटेटिव मंथ है तो फरवरी या मार्च तक होता है जो फाइनल रजिस्ट्रेशन होता है। तो उसमें कोड जनरेट करके आपको जो आपका फाइनल रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वो कंप्लीट कर ली जाती है। इसमें आपका डॉक्यूमेंट अपलोड वगैरह सारी सब कुछ होती है। तो इसमें जो प्रोसेस है रजिस्ट्रेशन की वो दो स्टेप में होती है। फर्स्ट रजिस्ट्रेशन होता है और एक सेकंड रजिस्ट्रेशन होता है। तो इन दो रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद में जो आपकी जो आप एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे अभ्यर्थी होते हैं जिनके डॉक्यूमेंट में कुछ ना कुछ दिक्कत रहती है, तो इस वजह से ये थोड़ा ज़्यादा ही स्ट्रिक्ट किया जाता है। तो दो स्टेप में करवाने के बाद में जो आपका एडमिट कार्ड रिलेटेड या जो इसका प्रोस्पेक्ट है वो रिलीज़ किया जाता है।
तो ये जो मैंने बताया कि फर्स्ट रजिस्ट्रेशन होता है दिसंबर और जनवरी में, और फरवरी, मार्च या अप्रैल तक इसका जो सेकंड रजिस्ट्रेशन जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाती है। उसके बाद में एग्ज़ाम डेट है वो डिक्लेयर की जाती है। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं अपलोडिंग ऑफ प्रोस्पेक्टस। तो ये जैसे ही सेकंड रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट होती है तो उसके बाद में आपके जो कोड जनरेशन का है वो आपको एक विकल्प दिया जाता है उसके थोड़े टाइम बाद में। और ये सेकंड रजिस्ट्रेशन वाली जो प्रोसेस है वो कंप्लीट होने के बाद में ही आपको जो सिटी चॉइस है जो आपके एग्ज़ाम की है तो वो आपको उसमें फील करनी होती है कि आप कौन से जो सिटी में आपका एग्ज़ाम सेंटर आना चाहिए, जो बीएससी नर्सिंग या बीएससी पैरामेडिकल कोर्सेज होते हैं उनके लिए। और उसके बाद में जो रिजेक्शन होता है सेकंड रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में, अगर किसी की कोई इश्यू रहा, कोई प्रॉब्लम रही है तो उनका भी रिजेक्ट कर दिया जाता है एप्लीकेशन फॉर्म। तो उसके बाद में जो भी सारा सब कुछ जिनका क्लियर रहा है फॉर्म या कोई भी उनकी डिटेल्स है वो गलत नहीं पाई गई है, तो उनके एडमिट कार्ड है वो दोस्तों अपलोड कर दिए जाते हैं। और जो एग्ज़ाम डेट है वो जून के महीने में ही रखी जाती है, जो टेंटेटिव एग्ज़ाम डेट होती है जून के महीने में रखी जाती है। तो ये जो प्रोसेस होती है ये थोड़ी लंबी होती है, लेकिन जून के महीने में एग्ज़ाम डेट करवा के फिर उसके बाद में रिज़ल्ट थोड़ा जल्दी इनका डिक्लेयर कर दिया जाता है और जो इनकी काउंसलिंग प्रोसेस है वो स्टार्ट कर दी जाती है। तो ये इनके जो फॉर्म है दोस्तों दिसंबर महीने में निकलते हैं, जनवरी तक इनकी जो फर्स्ट रजिस्ट्रेशन होती है, फिर फरवरी, मार्च, अप्रैल तक इनकी जो सेकंड रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चलती है और मई में जो फाइनल रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करके प्रोस्पेक्ट निकाला जाता है। और उसके बाद में जो फाइनल रजिस्ट्रेशन होता है, जो आपकी एग्ज़ाम डेट है वो डिक्लेयर की जाती है मई में, और जून के महीने में आपका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवा लिया जाता है और जो आपका रिजल्ट भी है वो जल्दी ही डिक्लेयर कर दिया जाता है और काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट कर दी जाती है। तो एक तरीके से मान के चले दोस्तों तो ये वन ईयर की जो प्रोसेस होती है कंप्लीट, और वन ईयर में ये कंप्लीट कर ली जाती है। 2020 के जो दिसंबर माह में जो इनके फॉर्म आउट होने वाले थे वो अभी तक आई नहीं है डेट। तो जनवरी मंथ के एंड तक इनका जो कयास लगाए जा रहे थे कि जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आएंगे। ये सारा सब कुछ दोस्तों ऑनलाइन मोड ही होता है, ऑफलाइन मोड नहीं होता है। तो अभी जनवरी का महीना भी एंड होने वाला है, तो फरवरी के फर्स्ट वीक तक ये इनके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं। ये कयास लगाए जा रहे हैं क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से सभी जो कॉलेजेस हैं उनके सेशंस पहले से ही लेट हो चुके हैं। तो इनसे संबंधित अगर कोई भी डिटेल्स आती है तो दोस्तों मैं आपको हमारे चैनल पे प्रोवाइड करवा दूंगा। तो आप हमारे चैनल पे लगातार बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अब दोस्तों बात करते हैं जो इनकी सीट मैट्रिक्स है जो मैंने आपको बताया है AIIMS nursing के दिल्ली, भोपाल, भुवनेश्वर, जोधपुर, पटना, रायपुर और ऋषिकेश के लिए, तो उनमें कितनी कितनी सीट है, सीट मैट्रिक्स की भी बात कर लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे BSc honours nursing science course के लिए केवल फीमेल कैंडिडेट के लिए ही है दोस्तों ये सीटें, यहाँ पर मेल कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते। तो ये जो AIIMS nursing के लिए ओनली फॉर फीमेल के लिए ही है। तो न्यू दिल्ली के लिए देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पे 96 टोटल पोस्ट है, भोपाल में 75 है, भुवनेश्वर में 75 है, जोधपुर में 75 पोस्ट है, पटना में 75 है, रायपुर में 75 है, ऋषिकेश में 100 है। अब इनका अगर कुल टोटल किया जाए तो ये 571 सीट्स हैं जो AIIMS nursing के लिए ओनली फॉर फीमेल कैंडिडेट के लिए रखी गई है। अब इनको डिवाइड करके अगर आप इन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं दोस्तों तो आप इन कैटेगरी को देख सकते हैं। You are unreserved category के लिए 38 है और न्यू दिल्ली से भोपाल के लिए 32 है। तो अगर आप इन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप अपनी सीट मैट्रिक्स देख सकते हैं कि आपकी कैटेगरी में कितनी सीटें इसमें रिजर्व हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए दोस्तों, जिससे कि आपके लिए आसानी रहे कि आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपकी कैटेगरी में कितनी सीटें इसमें रिजर्व दी गई है। और इनके अलावा देखा जाए दोस्तों तो 5% जो सीटें हैं वो P W B D as per existing norms of government of India, तो 5% सीटें इनके लिए भी रिजर्व रखी गई है इन सभी कैटेगरीज में दोस्तों। तो I hope दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।